Hello friends, welcome to JaniTalks। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं History, Geography, Science और Polity के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके आने वाले competitive exam HPSSC clerk, Hp police और Forest gaurd के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। दोस्तों, अगर इससे पहले की क्लासेस आपने नहीं देखी हैं, ये हमारी ग्यारहवीं क्लास है, अगर इससे पहले की आप आपने क्लासेस नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, Muhammad bin Tughlaq shifted his capital from Delhi to. तो मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ स्थानांतरित करी थी? दोस्तों ये करी थी दौलताबाद। तो इसका ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा, दौलताबाद स्थानांतरित करी थी मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी। और दोस्तों जो मोहम्मद बिन तुगलक थे इसको रक्त पिपासु भी कहा जाता है। अगला जो प्रश्न है, the original name of Mumtaz Mahal was. Mumtaz Mahal का वास्तविक नाम था। तो दोस्तों मुमताज महल का जो वास्तविक नाम था वो था अर्जुमंद बानो बेगम। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो मुमताज महल है यानी कि जो अर्जुमंद बानो बेगम है, इसका जो निकाह था वो शाहजहाँ से हुआ था और शाहजहाँ ने इसकी याद में ताजमहल का भी निर्माण करवाया था। प्रसव पीड़ा से इसकी मृत्यु हो गई थी। 1631 ईस्वी में इसका निर्माण, जो ताजमहल है उसका निर्माण शुरू करा था। अगला जो प्रश्न है, the French East India Company was formed in. तो आपको बताना है फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित हुई थी। दोस्तों फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की जो स्थापना थी वो 1664 में हुई थी। तो इसका ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा। 1664 में हुई है फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसकी स्थापना। और जो 1600 ईस्वी में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। अगला जो प्रश्न है, where was the first madrasa setup by the British in India. अंग्रेजों के द्वारा भारत में जो प्रथम मदरसा था वो कलकत्ता में बनवाया गया था। इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। 1781 ईस्वी में बनाया गया था वॉरेन हेस्टिंग के समय। अगला प्रश्न है, during India freedom struggle the sepoy mutiny started from the which of the following places. भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान सिपाही विद्रोह निम्न में से किस स्थान पर आरंभ हुआ था? तो दोस्तों ये हुआ था मेरठ से। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। 10 मई से इसकी शुरुआत हुई थी, 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है, Kunwar Singh led the revolt of 1857 in. तो अठारह सौ सतवंजा की क्रांति में कुंवर सिंह ने अगुवाई की थी। दोस्तों उन्होंने अगुवाई करी थी बिहार से। तो इसका ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा, बिहार से करी थी इन्होंने अठारह सौ सतवंजा की जो क्रांति थी उसकी अगुवाई। और दोस्तों इसका जो दमन था वो हो पटना के जो कमिश्नर थे विलियम टेलर, उनके द्वारा किया गया था। अगला जो प्रश्न है, who tried the organise revolt by Indian sepoy and revolutionary around 1913। तो दोस्तों इस जो 1913 के आसपास भारतीय सिपाहियों द्वारा क्रांतिकारियों द्वारा संगठित विद्रोह का प्रयास किया गया था? दोस्तों ये किया गया था रास बिहारी बोस के द्वारा, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। दोस्तों दिसंबर 1912 में उन्होंने लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंका था और दोस्तों उसमें लॉर्ड हार्डिंग जो थे वो घायल हो गए थे। और इसमें दोस्तों तेरह क्रांतिकारियों को गिरफ्तार किया गया था, जिनमें से पाँच को फांसी की सज़ा दे दी गई थी। अगला जो प्रश्न है अगला प्रश्न है the revolutionary association Abhinav Bharat was set up in. तो क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत की स्थापना किस राज्य में हुई थी? दोस्तों ये हुई थी महाराष्ट्र में, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, 1904 में करी गई थी। और दोस्तों इसकी जो स्थापना थी वो वी डी सावरकर यानी कि वीर सावरकर के द्वारा करी गई थी। अगला जो प्रश्न है the famous INA trials took place in the Red Fort Delhi in. तो किस वर्ष आईएनए ट्रायल लाल किला मुकदमा जो था दिल्ली में चलाया गया था? दोस्तों ये चलाया गया था 1945 में, तो इसका ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा। दोस्तों अब जो आज़ाद हिंद फौज थी उसके अधिकारी थे सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु के पश्चात जो पीके सहगल, कर्नल गुलदयार ढिल्लो और मेजर शहनवाज खान पर राजद्रोह का आरोप लगाकर दिल्ली के लाल किले पर इन पर मुकदमा चलाया गया था, लेकिन बाद में जो वायसराय थे उन्होंने इनकी सज़ा को माफ़ कर दिया था। अगला जो प्रश्न है, निम्न में से किसको गांधी जी अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? तो दोस्तों गांधी जी अपना राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले को मानते थे, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो गोपाल कृष्ण गोखले थे इन्होंने सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना भी करी थी 1905 में। अगला जो प्रश्न है, the constitution of India came into force on. तो भारत का संविधान कब लागू हुआ था? तो ये आपको बताना है कि भारत का संविधान कब लागू हुआ था। भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित कर दिया गया था, लेकिन जो अपनाया गया था, लागू जो हुआ था वो 1950 को हुआ था। अगला जो प्रश्न है, the constitution of India is, भारतीय संविधान है। दोस्तों भारतीय संविधान जो है वो है पार्टली रिजिड और पार्टली फ्लेक्सिबल, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, आंशिक कठोर आंशिक लचीला। अगला जो प्रश्न है, how many language have recognised by the Indian constitution. भारतीय संविधान द्वारा कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? तो दोस्तों भारतीय संविधान के द्वारा 22 भाषाओं को मान्यता प्राप्त है, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। मूलतः संविधान में 14 भाषाएं थी, लेकिन उसके बाद 15वीं जो थी वो सिंधी जोड़ी गई और उसके बाद 1992 में चार चार और जोड़ी गई और उसके बाद 2003 में और जोड़ी गई, कुल मिला के 22 हो गई। और जो ये भाषाएं हैं इनका जो वर्णन है वो आठवीं अनुसूची में मिलता है। अगला जो प्रश्न है, the number of union territories in India is, Bharat में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है? दोस्तों ये बहुत आसान प्रश्न है, इसका आंसर आप कमेंट करके दें। अगला जो प्रश्न है, the guardian of fundamental right is, मूलभूत अधिकारों का संरक्षक है। दोस्तों जो मूलभूत अधिकार हैं, फंडामेंटल राइट है, इनका जो संरक्षक है वो न्यायपालिका है, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। जुडिशरी जो है यह गार्डियन ऑफ फंडामेंटल राइट है। अगला जो प्रश्न है, A presidential ordinance can remain in force for, राष्ट्रपति का अध्यादेश कितने समय तक लागू रह सकता है? तो दोस्तों ये रह सकता है छः वीक तक, छः सप्ताह तक। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। और दोस्तों राष्ट्रपति अध्यादेश जो जारी करता है आर्टिकल आर्टिकल 123 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है। अगला जो प्रश्न है, who was the first speaker of Lok Sabha? तो लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। तो दोस्तों लोकसभा के जो प्रथम अध्यक्ष थे वो थे जीवी मावलंकर। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और एम ए अयंगर जो थे प्रथम उपाध्यक्ष थे। और प्रथम जो महिला उपाध्यक्ष अध्यक्ष थी वो थी मीरा कुमार। अगला जो प्रश्न है, who is the executive head of the state? तो दोस्तों एग्जीक्यूटिव हेड ऑफ स्टेट जो होता है वो होता है राज्यपाल। तो उसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों पर इसकी वास्तविक शक्तियां जो हैं वो मुख्यमंत्री के द्वारा प्रयोग करी जाती हैं। अगला जो प्रश्न है, भारत में पंचायती राज प्रणाली प्रारंभ की गई थी। दोस्तों ये की गई थी 1959 में। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, भारत में विभिन्न राजनीतिक दलों को क्षेत्रीय अथवा राष्ट्रीय दल की मान्यता कौन प्रदान करता है? दोस्तों जो भारत के राजनीतिक दल होते हैं, क्षेत्रीय व राष्ट्रीय दल, इनको चुनाव आयोग मान्यता प्राप्त करता है। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, द इलेक्शन कमीशन. अगला जो प्रश्न है, census of population in India after every year, Bharat में जनगणना होती है प्रत्येक, तो दोस्तों ये होती है दस वर्ष के पश्चात। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों भारत में सबसे पहले जो जनगणना हुई थी वो लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई थी अठारह सौ बहत्तर में, और नियमित रूप से अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के समय होने लगी। अगला जो प्रश्न है, भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी पाई जाती है। तो दोस्तों जो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है ये पाई जाती है एग्रीकल्चर सेक्टर में, कृषि क्षेत्र में। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, कृषि क्षेत्र में। अगला जो प्रश्न है, during period of inflation rates should, तो मुद्रास्फीति के दौरान दरें जो हैं वो क्या होती हैं? दोस्तों मुद्रास्फीति के दौरान जो रेट्स हैं वो बढ़ जाती हैं, यानी कि मुद्रास्फीति का जो आशय होता है वो महंगाई से होता है। तो इसकी जो उसमें जो रेट हैं वो बढ़ जाती हैं। तो इसका जो ऑप्शन ए है वो सही हो जाएगा। अगर दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। अगला जो प्रश्न है, RBI was nationalised in, RBI का राष्ट्रीयकरण हुआ। तो दोस्तों आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण है वो 1949 को हुआ था। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, 1949। इसकी स्थापना जो थी वो 1935 में करी गई थी। अगला जो प्रश्न है, the distance of star are measured in, तारों की जो दूरी है वो प्रकाश वर्ष में मापी जाती है, लाइट ईयर में। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, the loudness of sound depends upon, ध्वनि की प्रबलता निर्भर करती है। दोस्तों जो लाउडनेस ऑफ साउंड है ये है पिच पर डिपेंड करती है, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, the sky is blue because of, आकाश का रंग नीला दिखने का कारण है। तो दोस्तों आकाश का जो रंग नीला दिखने का कारण है वो है स्कैटरिंग ऑफ लाइट यानी कि प्रकीर्णन, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching, God bless you all.